अलो आज मैं आप शिश्यार कर रहे हूं इतना प्यारा और आसान बैग जिसे देखकर आप कहेंगे वाह क्या बात है तो इसके लिए देखिए मैंने 25 इंच लंबाई का और 10 इंच चोड़ाई का एक कपड़ा लिया है और उसी के साइज का फूम लिया है और अस्तर ले लिया है अगर आपके पास फूम नहीं है तो आप यहां पर राइस बैग या फिर पुकरम या फिर चो कैरे बैग आती है न तो इस तरीके से मैंने पूरे में सिलाई कर लिया है उसके बाद साइट से जो भी एक्ष्ट्रा था उसे मैंने कट करके निकाल दिया है तो यह इस तरीके से एक पीस हमारे पास रैडी हो चुका है कुल्टिंग वाला अब इसे मैं बीच से फूल्ट कर लूंगे इसका अब यहाँ पर हम अटैज करेंगे जिप को तो जिप मैंने कपड़े के ऊपर उल्टी रखी है और सीधी सिलाई कर ली है उसके बाद हम यहाँ पर करेंगे प्रेश्टीज सेगंड सैट पर टरन करके अब जो सेकंड पीस था उसे लेना है उसे हम जिप के ऊपर रखेंगे स यूटिफुल लेस ली है आपके पास ऐसी कोई भी लेस का डुकड़ा पड़ा है तो आप उसका यूज करें इस तरीके से जो नीचे वाला हिस्सा है वहां पर हम लेस को अटाच करेंगे उपर की तरफ मैंने फोल्ड करके अटाच कर लिया है उसके बाद देखिए हमें लेना उसे मैं कट करके निकाल दूँगी अब मैंने लिए एक और जिप को दिखे इस तरीके से हम यहां पर अटाच करेंगे और फिर हमें कर लेनी है तो यह मैंने प्रेस्टीज भी कर ली है अब मैंने यहां पर देखे नीचे वाली साइड पर एक पॉम-पॉम लेस अटाच करी अब मैंने एक ट्रिप ली है फोर इंच चोड़ाई की और इसे देखे हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे तो यह पूरा हमारा बैल्ट रेडी हो चुका है और इसका जो मिजरमेंट है वो मैंने लिया है 52 इंच आप यहां पर अपने हिसाब से कम या ज़ादा कर सकते हैं तो करें यह ज़े इस तरीके से देखे के उपर बैल्ट को हम रखेंगे तो नहों साइट से 1व 8 इंच जितना चौड़ कर और फिर अटेच कर लेंगे अब मैंने लिया है इसका सैकंड पीश और उसे देखे इस तरीके से हम यहां ऊपर रखेंगे जिप के उपर और इस तरीके से हम सैट करेंगे रइड सैट अंदर की तरफ रखते हुए यहां पर तीनों सैट पर हमें सिलाई कर लेनी है अब सिप के पास से जो रनर है वहां से हम इसे ओपन करके सीधा कर लेंगे सो गाइस आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा यह हमारा बैक बनकर रेडी हो चुका है और एक दम आसान तरीके से कैसा लगा आपको यह वीडियो यह बैक कॉमेंट जरूर करना और आपको यह पसंद आया है तो एक लाइक पी कर देना सादा से सादा शेयर करना और आप हमारी चैनल पर नहीं आये हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना मेरते हैं सही और यूसफुल वीडियो के साथ तब तक के लिए जय भारत